हलो एवरिवन वेल्कम बैक टो मैं चैनल गाईज तो वीडियो को पूरा देखिएगा तो पहले हम प्राइमर लगाएंगी फेस किलीन कर दिया था दोस्तों उसके बाद मैं आईबरो को डिफाइन कर दिया है ब्राउन कुलर के पैंसिल से है अनि ही तवंटि के फुप्टी अराउंड और इसके बाद मैं इसको अची तरह ब्रृश से रख दूगी उसके बाद लेक में कर नेटीटी तुफाइब को मैंने टू चरेम लीया और यॉसको अच्छी तरह लगा के ब्लेंडर से मैं लेंड कर दिया है विटी पहले मैंने वाश करके रख लिया था अच्छी तरह और जितना भी इसका वाटर होता है उसको एक्स्यूच कर दिया था निकाल दिया था तो अच्छी तरह इसको ब्लेंड करना है गाईज उसके बाद मैवलेन का कॉमपैक है यह वाटर प्रूफ है तो इससे तरह मैंने बिट इसके बद गई समय सेडो पर आजएंगे तो मैंने और सीच ब्राउन अच्छी तरह मैंने ऐसको डिफलेंड के उसके बाद मैंने ब्लू लिया है क्योंकि आप देख शक्ति इनकी जो साड़ी है दूर कर इनको पाटी मेंकप चाहिए था तो एक सिम्पल सोबर और बहुत ज नसके पहले पोड़ाइन नागे हैं जो तरीके से पूरे हाइलाइट जो वाइट कलर तो लगाया है मैंने और बहुत मेकश्व कर सकते हो खुद ऐपने क्लाइंट नी लगा दीया इस तरह के से और जो इसके गडर्या लगा घुश्यू से पहले उसके पूंद सर two first लगाद यह सब्सक्राइ林 के इसके लिल गाए ने ज्यफाट ने जाई पाट इन एक नैए नाइट पार्टि मैपप लोग वाईज तौ यहाँ पर मैंने फीक लेस्चिस लगाया है और यह बहुत सींपन बहुत आसान तरहीक से हो जाते है तो इस तरहीक से फीक लेस्टेश को लगा देवें मैंने मस्कारा लगा दिया है ब्लू हैवन का यह मस्कार है 50 रुपे का यह हाइलाइटर है यह इन कॉनिक है गाई 300 के आसपास है और अच्छी तरह मैंने इनको कोई कंटोर बगर नहीं किया कोई ब्लस बगर नहीं तो सिर्फ मैंने इनके हाइलाइट दिया बिल्कुल नॉर्मल सा रखा है ब्लू हैवन का मेकप फिक्शर है तो अच्छी तरह मैंने इसको साइट कर दिया है तो कैसी जो इनका लुक आप देख सकते हैं मैंने डार्क लिप से रखा यह थोड़ा सा परपल टाइप में है यह मैट लिपस देखे इसको अच्छी तरह मैंने इनके लिपस पर लगा दिया है और इससे आप लुक देखिएगा काफी अच्छा आया है और वाइट का जल स्विच बीटी का मैंने फिल किया इनके आँखों में क्योंकि ब्लू आई मेकप है साड़ी है तो से काफी अच्छा लुक आता है तो इ इनका फाइनल लुक है गाईस बताना कैसा लगा धन्यवाद करते हैं दिल से कि आपनों मेरा वीडियो देखते हैं थैंक्यू गाई थैंक्यू सो मच